इतिहास की दिलचस्प कहानियों के लिए बेल आइकन दबाएँ और सब्सक्राइब करें live history india.
राजपीपला गुजरात के नर्मदा ज़िले में स्थित एक ऐतिहासिक क़स्बा है, जो विश्व प्रसिद्ध स्टेचू ऑफ़ यूनिटी से सिर्फ 25 किलोमीटर दूर है। हर साल सरदार वल्लभभाई पटेल के स्टेचू ऑफ़ यूनिटी और उसके खूबसूरत परिसर को देखने आने वाले लाखों पर्यटक राजपीपला से ही गुजरते हैं। पर बहुत कम लोग जानते हैं कि एक समय राजपीपला वडोदरा के बाद पूर्वी गुजरात के सबसे प्रमुख रियासत की राजधानी थी, जिसका इतिहास 700 साल से भी पुराना है। आइए जानते हैं राजपीपला रियासत और गुहिल राजाओं की कहानी।
जो गुजरात का स्टैचू ऑफ़ यूनिटी है उसके पास में ही उसका जो सबसे करीबी गांव है वो है राजपीपला, जो गुजरात के नर्मदा ज़िले में बना हुआ है। और आज अगर आप वहाँ पर जाते हो तो you know गुजरात के किसी अन्य शहर जैसा ही है, पर आपको वहाँ पर एक दृश्य दिखेंगे जो उसके you know राजसी वैभव के कहानियाँ बताता है और जो उसके लैंडमार्क्स हैं। पर जो एक्चुअल इतिहास है वो जंगलों में है, वो पहाड़ों में है और इसी से राजपीपला के कहानी की शुरुआत होती है। जब हम भारत के इतिहास की बात करते हैं तो हम गोंडवाना जंगल की बात करते हैं, जो सेंट्रल इंडिया का बहुत बड़ा जंगल था, जो झारखंड से लेकर महाराष्ट्र के विदर्भ और आंध्र तक फैला हुआ था, जिसे you know Dandakaranya forest, जहाँ पे भगवान श्री राम वनवास के लिए गए थे। पर लोग ये नहीं रियलाइज करते हैं कि भारत में और एक बड़ा जंगल का ट्रैक्ट हुआ करता था, जो मुंबई के ठाणे से लेकर एक ऐसे स्ट्रेट लाइन शेप में अलवर तक फैला हुआ था। और यहाँ पर भिल और मीना ट्राइब के लोग रहा करते थे सेंचुरीज तक। और 12वीं और 13वीं शताब्दी में जब दिल्ली सल्तनत के हमले होने लगे और जो एम्पायर्स थे जैसे कि मालवा का राज्य है और राजस्थान के राज्य है वो ख़त्म होने लगे, तो जो वहाँ के जो राज परिवार के सदस्य थे वो जंगल में जाने लगे और वहाँ से अपनी सत्ता चलाने लगे। तो 12वीं और 13वीं शताब्दी में इन इस जंगल ट्रैक्ट में काफ़ी राज्य बने। तो उसी तरह जो परमार राजा थे, जो एक समय मालवा पर राज किया करते थे, काफ़ी जो परमार राज परिवार के लोग थे वो इस जंगल में आ गए और वहाँ पर उन्होंने अपनी छोटी छोटी जंगलों में रियासतें बनाना शुरू किया। उसमें से ही एक थे छोकराना परमार, जिन्होंने अपना राज्य वहाँ पर स्थापित किया। जो गुजरात का स्टैचू ऑफ़ यूनिटी है उसके थोड़े ही दूर, आई मीन राजपीपला गांव के बाहर थोड़े किलोमीटर दूर, वहाँ पर शूलपनेश्वर वाइल्ड लाइफ सेंचुरी है। और अगर आप जाएं तो वहाँ पर आपको लिटरली दो झील पार करके जब आप क्रॉस करके जाते हैं तो आपको एक स्पेक्टेकुलर दृश्य दिखेगा। वो है एक झील के बीच में एक मंदिर बना हुआ है और कुछ दीवारें हैं। तो ये जो दीवारें हैं वो जूना राज की दीवारें हैं, जो पुराना एक इस रीजन का कैपिटल हुआ करता था। और आसपास के जो पहाड़ी है वहां पर एक किला हुआ करता था जिसका नाम था देवछत, और वहां से छोकराना परमार अपना राज्य चलाते थे। अराउंड थर्टीन फोर्टीज़ में क्या हुआ, उनकी सिर्फ एक बेटी थी। उनके जो जमाई थे उनका राज्य था जो गल्फ ऑफ खंभात है उसकी दूसरे साइड पे जो गोघा बेट जिसे कहा जाता है, मोकड़ा जी गोहिल करके थे, वो वहाँ के राजा थे। गुहिल राज परिवार भी काफ़ी पुराना है और स्पेशली काठियावाड़ रीजन में उनकी जो वीरता की काफ़ी कहानियाँ सुनी जाती है। जैसे कि जब सोमनाथ पर हमला हुआ था तो you know गुहिलों ने सोमनाथ को बचाने के लिए काफ़ी लड़ाई की थी। तो उस समय क्या हुआ, जो छोकराना परमार है उन्होंने अपने पोते को गद्दी पर बिठाया। दिस इज़ अराउंड थर्टीन फोर्टीज़ की बात है, सुल्तान मोहम्मद बिन तुगलक के समय में। और उस समय से जो रॉयल फैमिली है गुहिल राज परिवार, उनके शासन की शुरुआत इस क्षेत्र में हुई। उसके बाद ये एक पहाड़ी भाग था और यहाँ पर जंगल थे। तो जनरली जो जैसे गुजरात के सुल्तान्स हो गए, मालवा के सुल्तान्स हो गए, वो जनरली उन्हें you know ये जो पहाड़ी किंगडम्स है उन्हें अकेला छोड़ देते थे, उन्हें सिर्फ ट्रिब्यूट चाहिए रहता था। और ये जो पहाड़ी राजा और ये जो रीजन के राजा थे वो उन, उनको काफ़ी इनकम मिलता था जो जंगल में से लकड़ी से। अभी अगर आप सोचें तो उस समय लकड़ी बहुत, आई मीन इवन दो काफ़ी जंगल हुआ करते थे, बट लकड़ी बहुत वैल्यूबल थी बिकॉज उस समय जो शिप्स थी वो लकड़ी से बनती थी। और you know जो पुराने जो बंदरगाह है जैसे कि खंबाट है, you know सूरत, गोघा, ये ये जो सारे शिप बिल्डिंग रीजन्स थे तो वो सप्लाई करते थे, तो उनसे उन्हें काफ़ी पैसा मिलता था।
अब राजपीपला जो उसकी जो नॉर्दर्न बॉर्डर थी वो नर्मदा नदी को टच करती थी और अभी जहाँ पर जो सरदार सरोवर डैम बना है वो। राजपीपला राज परिवार का जो मोटो था वो था श्री रेवा जी ने कांठे, जिसका मतलब है रीवा नदी या नर्मदा जी के तट पर। तो ये जो एरिया है वो जंगलों और पहाड़ों से घिरे होने के कारण इसका एक काफ़ी स्ट्रेटेजिक महत्व था और जो काफ़ी जो बाकी के जो राजा है वो यहाँ पर शरण लिया करते थे बिकॉज़ उन्हें ये सेफ और सिक्योर लोकेशन लगता था। फॉर एग्जांपल 1560s में हमें संदर्भ मिलता है कि जब मुग़ल बादशाह अकबर ने जब चित्तौड़गढ़ पर कब्जा कर लिया तो वहाँ के जो महाराणा थे, महाराणा उदय सिंह, महाराणा प्रताप के पिताजी, उन्होंने कुछ समय तक राजपीपला में शरण ली थी। सिमिलरली अराउंड थोड़े साल बाद जो गुजरात के जो सुल्तान थे मुजफ्फर शाह, जब फिर से जो मुगलों की फौजों ने जब गुजरात सल्तनत पर आक्रमण किया था तब तब उन्होंने यहाँ पर शरण ली थी। तो जिसकी वजह से you know मुगलों में एक आक्रोश भी था और फिर उन्होंने एक बड़ी फौज के साथ राजपीपला को पर हमला कर लिया। उससे क्या हुआ, जो आज का जो राजपीपला जो एरिया है, जो प्लेन्स जिसे कहा जाता है, वो मुगलों ने अपने कब्जे में ले लिया। और जो जूना राज है, जो जूना राज एरिया है और वहाँ के जो पहाड़ और जो जंगल एरिया है वो जो गुहिल राजाओं के कंट्रोल में ही रहा, पर वो मुगलों को ट्रिब्यूट देते रहे। और वो ऐसा ऐसा अरेंजमेंट चलता रहा और उनके you know मुगलों को ज़्यादा इंटरेस्ट नहीं था जो इन जंगलों और पहाड़ों को कंट्रोल करने के लिए। बादशाह औरंगज़ेब के काल में हमें एक संदर्भ मिलता है। आई मीन ये वो समय था जब महारानी ताराबाई जो मराठों की रानी थी वो औरंगज़ेब, बादशाह औरंगज़ेब के साथ लड़ रही थी और मराठे लड़ रहे थे। उनके फेमस जनरल्स थे संताजी घोरपड़े और धनाजी जाधव, जो गुरिल्ला अटैक्स करते थे मुगलों पे। तो हमें एक रेफरेंस मिलता है कि उस समय जो राजपीपला के राजा थे उन्होंने मराठों के साथ अपनी फौजें जोड़कर रतनपुर जो राजपीपला के पास है वहाँ पर एक लड़ाई की थी और मुगल फौजों को हराया था। और अभी 1707 में मुगल बादशाह औरंगज़ेब का निधन हो गया और मुगल साम्राज्य टूटने लगा। तो उसका एडवांटेज लेकर जो राजपीपला के राजा है उन्होंने जो फर्टाइल बेल्ट है जो जो उन्होंने मुगलों को खो लिया खो दिया था, वो उसे वो अपना कंट्रोल में वापस लेने लगे और धीरे धीरे करके वो अपना जंगल और पहाड़ों से बाहर निकलकर टेरिटरीज अपनी बढ़ाने लगे। अराउंड 1720s में क्या हुआ, जो बड़ौदा और जो सराउंडिंग एरियाज़ है वो गायकवाड़ राज परिवार के कंट्रोल में आ गए और वहाँ पर उनकी सत्ता चलने लगी। और ये जो राजपीपला राज परिवार है वो फिर you know slowly गायकवाड़ों को ट्रिब्यूट देने लगा। और 1730s में अभी you know जो जूना राज है और वो पहाड़ों से घिरा जो जंगल एरिया है वहाँ पर रहने की अभी ज़रूरत नहीं थी। तो 1730 में महाराजा जीत सिंह जी ने अपना जो कैपिटल है वो जूना राज से जो नांदोड़, जो आज का जो राजपीपला टाउन है जिसे उस समय नांदोड़ कहा जाता था, वो वहाँ पर अपना अपनी राजधानी शिफ्ट कर ली और वहीं से 1947 तक वो वहाँ पर राज करने लगे। गायकवाड़ों के बाद ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी का राज आया, पर अगेन जो तुगलक और दिल्ली सल्तनत के टाइम पे था और जो मुगलों के टाइम पे था वो अंग्रेज़ों के टाइम पे सेम सिचुएशन था। यहाँ के जो जंगल और पहाड़ हैं वो एक सिंबल ऑफ रेजिस्टेंस रहे। और हम जब 1857 की बात करते हैं, जो विद्रोह गदर हुआ था उत्तर भारत में, तो रानी झांसी की रानी और तात्या टोपे और दिल्ली बहादुर शाह जफर की बात करते हैं। बट द फैक्ट इज़ कि यहाँ के जो भील लोग थे उन्होंने बहुत बड़ा अंग्रेज़ों के खिलाफ विद्रोह किया था। जो शूलपनेश्वर सैंक्चुरी है वहाँ पर उसके बिल्कुल बगल में सागबारा करके जो परगना है वहीं पे बड़ा विद्रोह हुआ था। तो you know आज हम जाते हैं और you know animals देखते हैं, सैंक्चुरी देखते हैं और ऑल, बट उस जगह पर इतनी सारी ऐतिहासिक घटनाएं हुई हैं। तो वहाँ यहाँ पर एक बहुत बड़ा विद्रोह हुआ था और अंग्रेज़ों ने उसे दबा दिया था। इनफैक्ट जो जो वेरसाल जी द सेकेंड करके यहाँ के राजपीपला के राजा थे, उन्हें गद्दी से हटा दिया गया 1860 में, और जो राजपीपला के दीवान थे उन्हें फांसी दी गई थी। तो you know it is quite sad कि लोगों को यहाँ पर जो 1857 में जो गौरवशाली विद्रोह हुआ था वो ज़्यादा लोग उसके बारे में नहीं जानते हैं। उसके बाद 1870s, 1890s में जब महाराजा छत्र सिंह राजपीपला की गद्दी पे आए तो एक मॉडर्न एज हम कह सकते हैं राजपीपला का शुरू हुआ और यहाँ पर रेलवे लाइन की शुरुआत की गई। इनफैक्ट महाराजा छत्र सिंह थे वो बॉम्बे प्रेसिडेंसी में one of the earliest car owners थे, उन्हें गाड़ियों का शौक था, तो अभी गाड़ियों का ज़माना आ गया। 1915 में महाराजा छत्र सिंह जी का निधन हो गया और उनके बेटे महाराजा विजय सिंह जी राजगद्दी पर बैठे। He was the builder of modern Rajpipla और उन्होंने राजपीपला को एक इंटरनेशनल स्टेज दिया। वो बहुत मॉडर्नाइजिंग थे, वो बहुत प्रोग्रेसिव थे। उन्होंने यहाँ पे एयरपोर्ट बनाया। आई मीन लोग नहीं जानते हैं कि आई मीन अभी ये स्टैचू ऑफ यूनिटी बना है तो यहाँ पर बात हो रही है you know airport की एंड रेगुलर फ्लाइट्स की, पर ये एक्चुअल आइडिया था वो महाराजा विजय सिंह जी का था। जो करजन डैम है राजपीपला के पास, प्लस जो नर्मदा पे सरदार सरोवर डैम है, तो उसका जो ओरिजिनल आइडिया था कि नर्मदा पर और करजन पे डैम्स बनाना, वो उनका आइडिया था। एक मॉडर्न यहाँ पर उन्होंने मॉडर्न बिल्डिंग्स बनवाए, स्कूल्स बनवाए, और जो राजपीपला का जो इनकम है वो लिटरली ट्रिपल हो गया। महाराजा विजय सिंह जी थे, वो उस समय के you know दुनिया के टॉप रेस हॉर्स ओनर्स में एक थे। उनका विंजर कासल के बगल में बहुत बड़ी एस्टेट हुआ करती थी और इंटरनेशनल सोसाइटी के वो मेंबर्स थे। बहुत कम लोग जानते हैं कि इयन फ्लेमिंग जो जेम्स बॉन्ड के जो राइटर हैं, जिन्होंने जेम्स बॉन्ड कैरेक्टर का निर्माण किया, वो उनके बहुत करीबी दोस्त थे और वो राजपीपला आकर राजपीपला में रहे as a guest of the Maharaja. वो अमृता शेरगिल को जानते थे और रिसेंटली एक पेंटिंग उनकी, उनके जो फेमस घोड़ा है विंसर लैड, उसकी आई थी। वो ब्रिटिश रॉयल फैमिली के uh, करीब थे और उस समय Rajpipla was known not only in India but even Europe में उन राजपीपला का uh, काफ़ी बड़ा नाम था। 1947 में जब भारत को आज़ादी मिली तब उस समय सारी रियासतें भारत में विलीन होने लगी। तो और महाराजा विजय सिंह जी अग्रसर थे कि उन्होंने इनिशिएटिव लिया कि जो आसपास की जो गुजरात की जो रियासतें हैं, जैसे कि छोटा उदयपुर, धर्मपुर, देवगढ़ बारिया, उन सबको इकट्ठा करके भारत में मर्ज किया जाए और राजपीपला बॉम्बे में मर्ज हो गया। उसके बाद अनफॉर्चुनेटली 1950s में ही महाराजा विजय सिंह जी का निधन हो गया। तो लंबे समय तक राजपीपला उपेक्षा का शिकार बना। यहाँ पे कोई आता नहीं था, एक रिमोट एरिया थी, इंफ्रास्ट्रक्चर नहीं था, तो इतना विकास इस एरिया का नहीं हो पाया। पर अभी थोड़े साल पहले जो स्टैचू ऑफ यूनिटी होने के बाद यहाँ की पूरी काया ही पलट गई है। यहाँ पे रिजॉर्ट्स हो रहे हैं, लाखों टूरिस्ट आ रहे हैं, ज़मीनों के भाव बढ़ रहे हैं, डेवलपमेंट प्रोजेक्ट्स आ रहे हैं। तो अगर देखा जाए तो राजपीपला का जो फ्यूचर है वो बहुत ही गौरवशाली और ब्राइट हमें लगता है।